एक अरसा हो गया कोई ऐसी सीरीज़ देखे हुए जिसे मैं कह सकूँ कि हाँ ये वाली सीरीज़ ज़बरदस्त है। और ऐसी ही उम्मीद लेकर मैं ये सीरीज़ देखने बैठा था, लेकिन होता है ना कि आप जिसके साथ उम्मीद रखो वही आपको धोखा देता है। कुछ ऐसा ही मेरे साथ हुआ। नमस्कार दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Outer Banks, यही नाम है, जो नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुई है। कुल टोटल इसके अंदर दस एपिसोड है और हर एपिसोड पैंतालीस से पचास मिनट का है। और इसे जो डायरेक्ट किया है वो अलग अलग तीन डायरेक्टर हैं, इनको डायरेक्ट करने वाले हैं। मैं किसी का नाम नहीं लेने वाला हूँ क्योंकि इनका नाम बड़ा ही डिफ़िकल्ट है प्रोनाउंसिएशन करने में, और इसके अंदर कास्ट की भी एक लंबी सारी लिस्ट है, उनका भी मैं नाम नहीं लेने वाला हूँ। चलिए कहानी पर आते हैं। इसकी कहानी आधारित है एक खजाने को ढूँढने में। इसमें चार टीनेजर दिखाए गए हैं जिनका नाम है जॉन बी, पोप, जे जे और कियारा। कियारा एक लड़की है। तो इनकी उम्र 16 से 19 साल के बीच ही दिखाई गई है। तो जॉन बी के पिता एक जहाज़ खोजने में, जिसका नाम है रॉयल मर्चेंट, जिसमें 40 करोड़ का सोना डूब गया था, उसको ढूँढने में अपना जीवन व्यतीत कर देते हैं और इस बीच वो लापता भी हो जाते हैं। करीब एक साल बाद जॉन बी को पता चलता है कि सच में ऐसी एक जहाज़ है जिसमें 40 करोड़ का सोना है, और अब जॉन बी अपने दोस्तों के साथ, बाकी तीन दोस्तों के साथ इसको खोजने में लग जाता है। अब खजाना खोजते खोजते इसमें बहुत सारी चीज़ों के ऊपर भी ध्यान दिया गया है, जैसे इन चारों की दोस्ती के ऊपर कि भी इनकी दोस्ती कैसे हुई, फिर अमीर और गरीब के लोगों के बीच में फ़र्क को इसमें दिखाया गया है, बच्चों के रिलेशन उनके माँ बाप के साथ दिखाए गए हैं, और साथ ही साथ प्यार का एंगल भी दिखाया गया है, किसी का किसी को धोखा देने का भी एंगल दिखाया गया है। मतलब इसमें आम जीवन में चलने वाली प्रॉब्लम्स पे ध्यान दिया गया है। मतलब खजाने को ढूंढते ढूंढते इन प्रॉब्लम्स के ऊपर भी ध्यान दिया गया था। मेरे हिसाब से कुछ ज़्यादा ही ध्यान दे दिया गया, जिसके कारण छः से सात एपिसोड में ख़त्म होने वाली ये सीरीज़ दस एपिसोड लंबी चली जाती है। अब एक बात मैं यहाँ क्लियर कर दूँ, ये मेरा ओपिनियन है कि मैं अपना ओपिनियन शेयर कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं कि आप मेरे ओपिनियन के साथ एग्री करो, आपका ओपिनियन डिफरेंट हो सकता है। डेढ़ सौ साल से दबा ये खजाना, बहुत सारे लोग इसको ढूँढने में लगे हुए थे काफ़ी सालों से, तो किसी को नहीं मिला, लेकिन इन चार बच्चों को मिल जाता है। आह सॉरी, ये चार बच्चे इसे खोज लेते हैं। अबे स्क्रिप्ट में लिखा था और इन्हें हर क्लू जैसे चुटकी बजाते ही मिलता जा रहा था और कोई परेशानी नहीं हो रही थी। अबे कहा तो स्क्रिप्ट में लिखा था। खैर खजाना खोजते खोजते जॉन बी को पता चलता है कि उसके पिता की मौत हो चुकी है और उसके पिता को एक वॉर्ड कैमरॉन नाम के एक इंसान ने मारा है। वॉर्ड कैमरॉन एक अमीर आदमी है और वॉर्ड कैमरॉन मदद कर रहा था जॉन बी के पिता की इस खजाने को ढूँढने में। लेकिन खजाने का जब जॉन बी के पिता को खजाने का पता चलता है तो उसके बंटवारे को लेके इन दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती है, जिससे वॉर्ड कैमरॉन जॉन बी के पिता को मार देता है। यार जिस खजाने के पीछे लोग मर रहे हैं, इतने सालों से लोग पीछे पड़े हैं, यार कम से कम डिफ़िकल्ट टास्क तो दे देते इन बच्चों से ढूंढवाना ही था तो। और इन बच्चों को मैप भी मिल जाता है, आ, मतलब पुराने वाला एक मैप मिल जाता है डेढ़ सौ साल जब ये जहाज़ जूज ऐसी डूबी होगी तब उस टाइम का एक मैप मिल जाता है और उसी इंसान के घर से मिलता है जिसने उसके पिता का मर्डर किया था, जो इस खजाने को ढूँढने के लिए सालों से लगा हुआ है। अभी वार्ड कैमरन के पास दिमाग नहीं था क्या? मैप खोल के देख लेता। जब ये चारों खजाना खोज लेते हैं तो वार्ड कैमरन को पता चल जाता है कि जॉन भी और उसके दोस्तों ने खजाना खोज लिया है। तो अब वो अपना दिमाग यूज़ करता है कि खजाना कहाँ हो सकता है। हम जो अब तक उसने पूरी सीरीज़ में कहीं पर भी यूज़ नहीं किया था। तो इनसे पहले उस खजाने पे पहुँच के उस खजाने को निकाल कर कहीं और भेज भी देता है। मतलब कि इन चारों को कुछ नहीं मिलता, लेकिन व्यूअर्स को ज़रूर मिलता है। इसका सेकंड सीज़न। अबे साला, उसे भी झेलना पड़ेगा यार। सच में अगर ये फैमिली ड्रामा इसमें ना दिखाया होता, इन चारों दोस्तों की आपस की लड़ाई या फिर वहाँ अमीर गरीब के बीच फ़र्क को ना दिखाया हुआ होता, तो यकीनन ये एक ही एपिसोड में जो 40 से 45 मिनट या 50 मिनट तक है, उसके अंदर ये खजाने को ढूंढ के इस सीरीज़ को ख़त्म कर सकते थे। शुरुआत में नई सीरीज़ होने के कारण शायद आपका इंटरेस्ट बन सकता है दो से तीन एपिसोड तक। मैं तो इतना ही कह सकता हूँ कि दो से तीन एपिसोड तक आपका इंटरेस्ट बनेगा, लेकिन उसके बाद इंटरेस्ट बनाना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आपको देख के लगेगा ये चीज़ क्यों हो रही है, इसका इस सीरीज़ से क्या रिलेशन, जबकि ऐसा कुछ होता ही नहीं है। उनको धक्के से उस चीज़ में डाला हुआ होता है, जैसे एक ड्रग का जो सीन है वो दिखाया हुआ होता है, आप ना डालते तब भी वो चीज़ चल रही थी। खैर मेरा तो बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब हुआ इस सीरीज़ के ऊपर। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 4.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर आप लोगों ने सीरीज़ देखी है तो प्लीज़ अपने सुविचार थोड़े बहुत प्रकट करें, प्रकट प्रकट करें नीचे कमेंट बॉक्स में, गाली गलौच नहीं, ठीक है। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।